मार्ता मार्ता, तुम बहुत सी बातों के विषय में चिंतित और व्यस्त हो, फिर भी एक ही बात आवश्यक है। मरियम ने सबसे उत्तम भाग चुन लिया है, वह उससे नहीं लिया जाएगा। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय 10 पद संख्या 42। आज का शुभ संदेश, ईश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ाओ। ईश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ाओ। प्रभु में मेरे प्यारे भाई और बहनों, माता कलीसिया सन्त मारथा जो कुंवारी थी, उनका स्मृति दिवस आज मनाती है। यदि संत लूकास का सुसमाचार अध्याय 10 पद संख्या 38 और 42 से हम पाते हैं किस प्रकार प्रभु यीशु मसीह मार्ता और उनकी बहन मरियम का घर पहुंचते हैं, जो दोनों लाजरुस के बहन थे और लाजरुस प्रभु के बहुत करीब थे। शायद प्रभु यीशु उनके घर अतिथि बनकर आते हैं, इसलिए आते हैं शायद उनसे मिलने के लिए, बातचीत करने के लिए। लेकिन वहां पहुंचने पर वो दशा कुछ अलग ही थी। मार्ता और कहीं व्यस्त थी, मरियम प्रभु के साथ रही। तभी प्रभु कहते हैं सुसमाचार के अंत में, मार्ता मार्ता और बहुत सारे चीजों में चिंतित है, लेकिन मरियम ने उत्तम भाग चुन लिया है। क्या यहां पे प्रभु मार्ता को नजरअंदाज करते हैं, केवल मरियम को ऊपर उठाते हैं? ऐसे नहीं। प्रभु कहते हैं दोनों चीजें जरूरत है, लेकिन ज्यादा जरूरत का है प्रभु को सुनना, वचन को धारण करना, उसका अनुसरण करना। उसके बाद बहुत सारे चीजें अपने आप आएंगे। प्रभु यीशु मसीह यरूशलेम की यात्रा में थे। उनको यरूशलेम यह वहां जाना था इसलिए क्योंकि मिशन की पूर्ति करने के लिए शायद उनको विश्राम या आराम करने की आवश्यकता पड़ी। पहुंच जाते अपने दोस्तों के घर।
मार्ता और मरियम दो अलग-अलग सेवा कार्यों में संकेत हैं, एक क्रियाशील और दूसरी मननशील, लेकिन दोनों जीवन में महत्वपूर्ण हैं। प्रभु किसी को भी नजरअंदाज नहीं करते, लेकिन महत्व किसको आप देते हैं वो प्रभु हमें आज समझाना चाहते हैं। आइए मार्ता के द्वारा प्रभु से प्रार्थना करें, हम ना केवल दुनियाई चीजों में चिंतित रहें, लेकिन आध्यात्मिक चीजों के द्वारा शक्ति, भरोसा, ढाढ़स, आशीष जो प्रभु से पाते हैं उसके द्वारा हम औरों के या लोगों के सेवा करने में आगे बढ़े। आमीन।